अंदर वाला है इसका differentiation करेगा तो क्या मिलेगा अंदर वाले का differentiation करेगा तो क्या मिलेगा 2x प्लस 1 और यहाँ पे 2 अकर common ले लिएगा तो क्या हो जाएगा 2x प्लस 1 यह बन जा रहा है 2 और यहाँ पे 2x प्लस 1 और यहां हो जाएगा अंदर वूट x स्क्वार प्लस x प्लस 1 dx तो इक्कुल मिलागे क्या हो जा रहा है यह हो जा रहा है 2 और यहां आ जा रहा है अंदर वूट fx और f dash x dx अगर इस टाइब का हो तो इसका अंसर क्या हो जाएगा सिर्फ इसका integration होगा तो क्या हो जाएगा 2 आ गया fx की जगे क्या आ गया x स्क्वार प्लस x प्लस 1 हो गया इसकी पावर क्या जाएगी 3 by 2 और इसके साथ 2 by 3 multiply हो जाएगा plus c हो जाएगा समझ माया समझ माया समझ माया इसको t लेगा तो यह क्या जाएगा इस और इस dt आ जाएगा समझ माया जाएगा इस किसका नहीं बना था यह तुमारा बन किया था तुमारा भी बन किया था 10th number कैसे बनेगा अंडरूट x क्या ले लोगा है common ले लोगा है अंडरूट x क्या लोगा है common लोगा है 10th में क्या कर लोगा है क्या जाएगा dx अपॉन अंडरूट x और यहां क्या बच जाएगा फिर अंडरूट x मैनस 1 और अंडरूट x मैनस 1 का differentiation करोगे तो 1 अपॉन 2 रूट x आ जाएगा dx तो इसका मतलब इसकी जेगे क्या जाएगा 2 dt आ जाएगा इसकी जेगे क्या जाएगा 2 dt आ जाएगा तो क्या हो जाएगा यह 2 dt अपॉन t हो जाएगा 2 dt अपॉन t हो जाएगा अरा समझ में तो आंसर क्या जाएगा इसका 2 लोग मॉड क्या है अंडरूट x मैनस 1 प्लस c यहीं आंसर होगा यह होगा ना 11 भी बन जाएगा x plus 4 को t लेलोगे लेलोगे तो dx is equal to dt हो जाएगा तो numerator क्या आजाएगा t minus 4 upon under root t t minus 4 upon under root t तो ultimately क्या हो जाएगा यह under root t minus 4 upon under root t पूरे को फिर t के respect में integrate लेलोगे क्या है x upon under root x plus 4 dx यह था x plus 4 को क्या मानलो t तो dx क्या आजाएगा dt और यहां से क्या आजाएगा x is equal to क्या आजाएगा t minus 4 तो क्या आजाएगा यह t minus 4 आजाएगा और नीचे under root t आजाएगा और यह dt हो जाएगा क्लियर है फिर क्या कर देंगे इसे इसे तो रोगे t upon under root t dt minus 4 dt upon under root t यह बात समझा आजाएगा तो यह क्या आजाएगा under root t dt हो जाएगा तो मतलब t की जोगे क्या है x plus 4 तो x plus 4 raise to the power 3 by 2 और 2 by 3 और यहां पर क्या आजाएगा minus half plus 1 तो half हो जाएगा तो यह हो जाएगा under root x plus 4 और यहां पर 2 आजाएगा अब पहले से 4 भी है तो 8 हो जाएगा plus 6 क्लियर है यह बात समझ मा रहा है इसको भी डारेक्ट यह आपकता लग सकते हो जो जो से under root x का differentiation क्या होता है 1 upon 2 root x तो वैसे ही dx upon under root x का क्या होता है 2 under root x dx upon under root x का क्या होता है 2 under root x हुआ हुआ है